आज की क्लास में हम सीखेंगे हिंदी की मात्राओं के बारे में और साथ ही उनका प्रयोग कैसे करना है ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो वीडियो का एक भी पॉइंट मिस मत करना, क्योंकि आज की क्लास आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। हमसे जुड़ने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा लेना और साथ ही घंटी को भी दबा लेना, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं।
तो ये हमारे अ से लेके अह तक के हिंदी के स्वर हैं। तो पहले मैं आपको इन स्वरों को पढ़ना सिखा देती हूँ, उसके बाद हम इनकी मात्राओं के बारे में जानेंगे और साथ ही इनका इस्तेमाल भी सीखेंगे। तो पहला है अ, फिर आ, फिर है ई, इसे हम छोटी ई भी कहते हैं, तो इसमें थोड़ा कम जोर दिया जाता है। फिर है ई, इसे हम बड़ी ई भी कहते हैं और बड़ी ई में हम थोड़ा ज़्यादा जोर दे के बोलते हैं और छोटी ई में कम जोर दे के बोला जाता है। फिर है ऊ, इसे छोटा ऊ भी कहते हैं। फिर है ऊ, ये है बड़ा ऊ। फिर ए, फिर है आई, ओ, औ, अंग, अह। चलिए अब इनकी मात्राओं को लिखना सीख लेते हैं। तो पहला है अ। एक चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि अ की कोई भी मात्रा नहीं होती है, अ की ध्वनि होती है और ये जो अ की ध्वनि है ये व्यंजन के हर एक अक्षर में होती है। जैसे क, क क्या है हमारा व्यंजन है, इसमें कोई मात्रा तो नहीं आ रही है, लेकिन जब हम क बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, क आ रही है ना, इस तरीके से। फिर है आ, आ की मात्रा इस तरीके से लगती है और आ की मात्रा किसी भी अक्षर के आगे से लगती है। जैसे क, अब क में आ की मात्रा लगाएंगे तो ये बन जाएगा का, तो क का एकदम से साउंड बदल गया, ये बन गया का। तो क पे आ की मात्रा आएगी तो क्या बन जाएगा का, का। फिर है ई, इसे हम छोटी ई भी कहते हैं और छोटी ई की मात्रा इस तरीके से लगती है। ये हमारी छोटी ई की मात्रा है और छोटी की मात्रा किसी भी अक्षर के पीछे से लगती है। कैसे लगती है? पीछे से। जैसे क है, अब क में हम जब हम छोटी की मात्रा लगाएंगे तो इसका उच्चारण एकदम से बदल जाएगा। तो क, क पे छोटी की मात्रा लगाते हैं, ये पीछे से लगेगी तो ये बन जाएगा कि, क, क पे छोटी की मात्रा लगी तो क्या बन गया? की। तो क में थोड़ा कम जोर दे के बोला तो ये बन गया की। फिर है ई, इसे हम बड़ी ई भी कहते हैं और बड़ी की मात्रा इस तरीके से लगती है, ये बड़ी ई की मात्रा है और बड़ी की मात्रा किसी भी अक्षर के आगे से लगती है। छोटी की मात्रा पीछे से लगती थी और बड़ी की मात्रा आगे से लगती है। जैसे क है, अब क में हम जब बड़ी की मात्रा लगाएंगे तो इसका उच्चारण बदल जाएगा, इसका उच्चारण हो जाएगा की। क, क पे बड़ी की मात्रा लगी तो ये बन गया की। तो बड़ी की मात्रा में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है छोटी की मात्रा के अपेक्षा। छोटी की मात्रा जब हम बोलते हैं तो उसके उच्चारण में थोड़ा कम समय लगता है और बड़ी की मात्रा में ज़्यादा समय लगता है। की, क, क पे बड़ी की मात्रा लगी तो ये बन गया की। फिर है ऊ, इसे हम छोटा ऊ भी कहते हैं और छोटे ऊ की मात्रा इस तरीके से लगती है। ये हमारी छोटे ऊ की मात्रा है। छोटे ऊ की मात्रा किसी भी अक्षर के नीचे से लगती है और जब हम छोटे ऊ की मात्रा का उच्चारण करते हैं तो उसमें थोड़ा कम जोर दे के बोलते हैं, यानी कि उसमें थोड़ा कम समय लगता है जब छोटे ऊ की मात्रा बोलते हैं। अब जैसे क है तो क में जब हम छोटे ऊ की मात्रा लगाएंगे तो ये बन जाएगा कु। क, क पे छोटे ऊ की मात्रा लगी तो क्या बन गया? कु। तो कु जब हम बोल रहे हैं तो इसमें थोड़ा कम समय लग रहा है बोलने में, इसके उच्चारण में, यानी इसमें थोड़ा कम जोर दे के बोल रहे हैं, बोल रहे हैं ना, तो इस तरीके से छोटे ऊ की मात्रा का इस्तेमाल होता है। फिर है ऊ, इसे हम बड़ा ऊ भी कहते हैं और बड़े ऊ की मात्रा इस तरीके से लगती है। ये हमारी बड़े ऊ की मात्रा है और बड़े ऊ की मात्रा भी किसी भी अक्षर के नीचे से लगती है। लेकिन जब हम बड़ा, बड़े ऊ की मात्रा का उच्चारण करते हैं तो इसमें थोड़ा ज़्यादा समय लगता है छोटे ऊ की मात्रा की अपेक्षा। जैसे क है, अब क में जब हम बड़े ऊ की मात्रा लगाएंगे तो ये बन जाएगा कू। तो क में बड़े ऊ की मात्रा लगी तो इसका उच्चारण क्या हो गया? कू हो गया। तो जब हम कू बोल रहे हैं तो इसके उच्चारण में थोड़ा ज़्यादा समय लग रहा है, लग रहा है ना, तो इस तरीके से बड़े ऊ की मात्रा का इस्तेमाल होगा।
फिर है ए, ये हमारी ए की मात्रा है। ए की मात्रा इस तरीके की होती है और ए की मात्रा किसी भी अक्षर के ऊपर से लगाई जाती है। जैसे क है, अब क में जब हम ए की मात्रा लगाएंगे तो इसका उच्चारण क्या हो जाएगा? के हो जाएगा। क, क पे ए की मात्रा के। उसी तरीके से अगर ख पे लगाएंगे तो बन जाएगा खे, और ग पे लगाएंगे ए की मात्रा तो बन जाएगा गे।
फिर है आई। आई की मात्रा इस तरीके की होती है, ये हमारी आई की मात्रा है। तो आई की मात्रा भी किसी भी अक्षर के ऊपर से लगती है। जैसे क है, क में जब हम आई की मात्रा लगाएंगे तो ये बन जाएगा कई। क्या बन गया? कई। तो ए की मात्रा लगाई थी क में तो बन गया था के, और आई की लगाई तो क्या बन गया? कई। अब देखते हैं ओ। ये हमारी ओ की मात्रा है। ओ की मात्रा इस तरीके से लगती है और ओ की मात्रा किसी भी अक्षर के आगे से लगती है। किसे लगती है? आगे से। अब जैसे क है, क में जब हम ओ की मात्रा लगाएंगे तो इसका उच्चारण क्या हो जाएगा? को हो जाएगा। क्या हो जाएगा? को। क, क पे ओ की मात्रा लगी तो क्या बन गया? को। और ख पे लगाएंगे ओ की मात्रा तो क्या बन जाएगा? खो। और ग पे लगाएंगे तो गो। क्लियर है? फिर है औ। ये हमारी औ की मात्रा है और औ की मात्रा भी किसी भी अक्षर के आगे से लगाते हैं। जैसे क है, क में जब हम औ की मात्रा लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? कौ। क, क पे औ की मात्रा लगाई तो क्या बन गया? कौ। फिर है अंग। इसे हम अंग भी कहते हैं और अम भी कहते हैं, यानी इसका उच्चारण आधा न भी हो सकता है और आधा म भी हो सकता है। और इसकी जो मात्रा होती है वो किसी भी अक्षर के ऊपर बिंदी के रूप में आती है। अब जैसे क है, क के ऊपर जब हम ये बिंदी लगाएंगे अंग की तो ये इसका उच्चारण कन भी हो सकता है और कम भी हो सकता है, यानी इसका जो है आधा न भी निकल सकता है उच्चारण और आधा म भी निकल सकता है। फिर है अह। ये जो अ है इसके आगे जो दो बिंदियां हैं इसे हम विसर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं? विसर्ग। और ये जो दो बिंदियां हैं यानी कि जो विसर्ग है ये किसी भी अक्षर के आगे से लगते हैं। जैसे क है, क के आगे जब हम ये जो बिंदियां लगाएंगे यानी कि जो विसर्ग लगाएंगे तो ये बन जाएगा कह। क्या बन जाएगा? कह। और ख के आगे विसर्ग लगेगा तो क्या बन जाएगा? खह। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर पूरी होती है हमारी आज की क्लास। और आज की क्लास में मैंने आपको हिंदी के स्वरों के बारे में बताया है, उनकी मात्राएं कैसे लगानी है ये बताया है और साथ ही उनका प्रयोग कैसे करेंगे हम ये भी मैंने आपको बताया है। तो I hope कि आपको इतना समझ में आया होगा। तो आप इसे अच्छे से नोट कर लीजिए, इनकी प्रैक्टिस कीजिए। यहाँ पर तो मैंने आपको ये जो क जो हमारा व्यंजन है इसके ऊपर इन सभी मात्राओं का प्रयोग बताया है।
आप क से लेकर ज्ञ तक जितने भी हमारे व्यंजन हैं उन सभी के ऊपर इनकी प्रैक्टिस कीजिए। एक बार आप इन सभी को अच्छे से आप इनके ऊपर इन मात्राओं का प्रयोग करना सीख जाएंगे तो आपका ये barakhadi पूरा तैयार हो जाएगा। और एक बार आपको barakhadi आ गया तो फिर आप आसानी से हिंदी पढ़ना और लिखना सीख जाएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना। इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, जो लोग भी शुरुआत से अंग्रेज़ी सीखना चाहते हैं उन तक ये वीडियो ज़रूर से पहुंचा देना।